व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आपका crickettalkshow की एक और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो में। गाइस ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि फ्रेंड्स जैसे कि आपको पता है कि अभी इंडिया की टीम जो है वो तभी क्वालिफाई कर सकती है कि अगर जो AFGHANISTAN की टीम है वो न्यूजीलैंड की टीम को हरा दे। तो इनका मुकाबला होना है आज शाम को दोपहर साढ़े तीन बजे से मैच स्टार्ट हो जाएगा, AFGHANISTAN वर्सेस न्यूजीलैंड। तो मैं गाइस आपको वो पॉइंट्स बताऊंगा कि ऐसे कैसे जो है वो AFGHANISTAN की टीम जो न्यूजीलैंड को हरा सकती है, उनको क्या-क्या करना चाहिए, टॉस जीत के पहले क्या करें, वो पिच कैसा बिहेव करेगी, कितने रन्स वहां पर बनाए ताकि AFGHANISTAN जो है वो न्यूजीलैंड को हरा पाए। तो गाइस वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी कर लीजिए गाइस, इस चैनल पर इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आती रहती हैं। और गाइस मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपको कुछ बताना चाहता हूं कि जैसे कि आपको पता है कि मैं Ipl में काफी टीमें बनाकर खेला करता था। गाइस मैं 20 टीमें बनाकर खेला करता था और गाइस मैंने ना Ipl में जो है वो 10 लाख रुपए तक के जीते हैं। तो गाइस अब जो t20worldcup हो रहा है ना, तो मैं सिर्फ और सिर्फ Mpl पर ही Fantasy cricket खेलूंगा। इस बार गाइस मैं 20 नहीं मैं 25 टीमें बनाकर खेलूंगा ताकि मेरे जो जीतने के चांसेस है वो और भी ज्यादा बढ़ जाएं। तो गाइस मैं ऑलरेडी जो है वो 24 टीमें बना चुका हूं, 25वीं टीम आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिख रही होगी आज के मैच की। गाइस आप लोग ना Mpl पर t20worldcup में गाइस इंडिया के मैचेस वाले दिन 2 करोड़ तक के जो है वो डेली प्राइसेस जीत सकते हैं। 1000 रुपए तक का आपको कैशबैक भी मिलेगा, मिनिमम 35 रुपए का आपको जो है वो डिपॉजिट करना होगा। और गाइस आप लोग ना Mpl पर फ्री में खेलकर लाखों रुपए जीत सकते हैं। ये सब लोग जैसे विनर्स बने हैं, आप भी गाइस ऐसे ही विनर्स बन सकते हैं और अपनी जो फोटो है वो इस लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। तो गाइस लिंक दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाइए डाउनलोड कीजिए, खेलिए, पैसे कमाइए। तो इसके बाद गाइस अगर हम देखें ये जो मैच खेला जाना है गाइस, ये वाला मैच खेला जाना है अबू धाबी के इंटरनेशनल स्टेडियम में। तो यहाँ पर गाइस जो एवरेज स्कोर है ना वो है 141। जी हाँ गाइस 141 रन जो है वो एवरेज स्कोर है। और गाइस दुबई में क्या हो रहा है, यहाँ पर यूएई में जो ग्राउंड्स हैं, यहाँ पर जो कैप्टन्स हैं गाइस वो टॉस जीत के ना पहले फील्डिंग कर रहे हैं क्योंकि चेस करने वाली टीम जीत रही है। लेकिन AFGHANISTAN का थोड़ा उल्टा सिनेरियो बनता है क्योंकि इनके पास गाइस बॉलर्स काफ़ी खतरनाक है, राशिद खान, मुजीब, मोहम्मद नबी। तो ये क्या करते हैं, ये ना पहले टॉस जीत के पहले बैटिंग करते हैं, फिर इसको डिफेंड करने की ट्राई करते हैं। तो एक और बात इनके लिए बहुत बढ़िया है कि जो मैच है वो दोपहर को साढ़े तीन बजे खेला जाना है, तो आप पहले टॉस जीतिए। अगर मेरे हिसाब से AFGHANISTAN टॉस हार भी गई, न्यूजीलैंड टॉस जीत भी गई, तो भी वो पहले बॉलिंग ही करेंगे क्योंकि हर टीम यहाँ पर टॉस जीत के चेज ही करना चाहती है। तो AFGHANISTAN को क्या करना होगा, किसी भी तरह पहले अपनी बैटिंग लेनी होगी और अराउंड 160 रन उनको बनाने होंगे, 160 170 रन उनको बोर्ड पे लगाने होंगे। बाद में गाइज वो ये रन आसानी से डिफेंड कर सकते हैं। पर देखने वाली बात ये भी होगी क्या मुजीबुर रहमान ये वाला मैच खेल रहे हैं, क्योंकि अगर मुजीबुर रहमान मैच नहीं खेलेंगे तो 10-15% AFGHANISTAN के चांस जो हैं वो जीतने के वैसे ही कम हो जाते हैं। तो पहले एक काम करना है, टॉस जीतना है, 160 से लेकर 170 80 रन जो है वो बोर्ड पे लगाने हैं।
बाद में मुजीबुर रहमान, मोहम्मद नबी, राशिद खान, इन तीनों ने मिलकर बारह ओवर डालने हैं। उन बारह ओवरों में ही गाइस ये गेम को घुमाएंगे। तो एक और अच्छी बात है कि मैच दोपहर को ड्यू फैक्टर भी नहीं है, अगर क्योंकि मैच रात को होता तो शायद ये बाद में बॉलिंग करना इतना आसान होता नहीं है। कल के मैच में भी देखा हमने, साउथ अफ्रीका ने हालांकि हरा दिया इंग्लैंड को, लेकिन बाद में उनको बॉलिंग में काफ़ी दिक्कत आ रही थी, रबाडा को लगातार तीन सिक्स भी लग गए। तो एक गाइज इनके मेरे को ना तीन बॉलर्स पे काफ़ी भरोसा है, एक मेरे को इनके ओपनर्स पे काफ़ी भरोसा है, जजाई एंड शहजाद। गाइज काफ़ी खतरनाक ये ओपनिंग जोड़ी है, काफ़ी ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं। तो अगर आज इनके ओपनर और ये स्पिनर चल गए ना तो AFGHANISTAN की टीम जो है वो आसानी से हरा सकती है न्यूजीलैंड को। AFGHANISTAN को क्या करना है, सिर्फ न्यूजीलैंड को हराना है, कितने भी बड़े अंतर से कितने भी छोटे अंतर से हरा दे कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि इंडिया को कल पता होगा कि हमने जो है वो नमीबिया को इतने रनों से या इतनी विकेट से हराना है। तो नमीबिया गाइस कोई स्ट्रॉन्ग टीम है नहीं, कमजोर टीम है। तो इंडिया को अगर पता होगा कि मैंने दस ओवर में मैच जीतना है या फिर मैंने ऐसे जीतना है तो वो जीत जाएंगे। तो आज मेन इंपॉर्टेंट आज है, अगर AFGHANISTAN आज हार गई तो इंडिया को अपना बैक पैक करना होगा, कल का मैच कोई महत्वपूर्ण कोई मायने रखेगा नहीं फिर। तो गाइज आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना मत भूलना, क्या AFGHANISTAN जो है वो न्यूजीलैंड को हरा पाएगी? मेरे को लगता है कि गाइज चांसेस हैं, क्योंकि क्योंकि गाइस AFGHANISTAN की टीम में दम है। जिस टीम में करामाती खान हो guys, number one world number one T twenty bowler हो, मोहम्मद नबी उनका कैप्टन वो बहुत अच्छे हैं, Mujeebur Rahman number one T twenty bowler, तो वो टीम गाइस कर सकती है, उलट फेर कर सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है कि नहीं हो सकता। और गाइस मैं एंड में एक बार फिर से बोलना चाहता हूं, अगर आप लोगों ने MPL को डाउनलोड नहीं किया अभी कर लीजिए गाइस, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और गाइस हमारी इस वीडियो को अपना बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।